जय हिंद दोस्तों, इंडियन कार मार्केट में एसयूवीज की कमी तो है नहीं। इंडिया में Fortuner, Endeavour, Kodiaq, Altuz G four और सी आर वी जैसी एसयूवीज है। हमेशा ही ज़्यादा कंपटीशन होना अच्छी बात है। अब यहाँ पर एमजी लेकर आई है GLOSTER, जो कि साइज में अपने कंपटीशन की बाकी गाड़ियों से काफ़ी बड़ी है और एक मार्चो लुकिंग एसयूवी भी लगती है। गाड़ी को पहली बार ऑटो एक्सपो में रिवील किया गया था। गाड़ी में सेगमेंट का सबसे पावरफुल इंजन दिया गया है और काफ़ी फर्स्ट इन सेगमेंट फीचर्स भी दिए गए हैं। एमजी मोटर्स ने एक लाख रुपए लेकर GLOSTER की बुकिंग भी शुरू कर दी है। आज हम इस वीडियो में गाड़ी की design, interior, dimensions, safety features, comfort and convenience के फीचर्स, इंजन ऑप्शंस, कलर्स और प्राइजेस के बारे में बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं और सबसे पहले गाड़ी के डिज़ाइन के बारे में बात करते हैं। तो फ्रंट में गाड़ी में आपको क्रोम की ग्रिल मिलती है, जिसके बीच में बड़ा एमजी का लोगो दिया गया है। एलईडी हेडलैम्प्स मिलते हैं, जिसमें एलईडी डीआरएल्स और टर्न इंडिकेटर्स भी दिए गए हैं। नीचे हेलागोन फॉग लैंप्स मिलते हैं, जिसके सराउंड में क्रोम का इस्तेमाल किया गया है और बम्पर में नीचे एक क्रोम की स्ट्रिप मिलती है और ऊपर बोनट पे काफ़ी एग्रेसिव लाइंस दी गई है। तो ओवरऑल फ्रंट से तो गाड़ी काफ़ी एग्रेसिव दिखती है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और साइड प्रोफाइल के बारे में बात करते हैं। तो गाड़ी में आपको बड़े उन्नीस इंचेस के एलॉय व्हील्स दिए गए हैं, जो दिखने में भी काफ़ी अच्छे लगते हैं। गाड़ी के फ्रंट डोर्स पे ब्रिट डायनामिक की बैजिंग मिलती है। ये बैजिंग इसलिए दी गई है कि गाड़ी को एमजी के इन हाउस सस्पेंशन ट्यूनर्स ने काम किया है। फ्रंट डोर्स पे फेक स्ट्रिप दी गई है। गाड़ी में ड्यूल कलर के ओआरवीएम्स टर्न इंडिकेटर्स के साथ मिलते हैं। विंडो के सराउंड में भी क्रोम का इस्तेमाल किया गया है। ऊपर रूफ रेल्स मिल जाती है, क्रोम के डोर हैंडल्स दिए गए हैं और नीचे साइड स्टेप भी दिया गया है, जिसकी मदद से आसानी से गाड़ी के अंदर जा सकते हैं। चलिए अब और आगे बढ़ते हैं और रियर प्रोफाइल के बारे में बात करते हैं। तो ऊपर स्पॉइलर मिल जाता है, रियर वाइपर एंड डिफॉगर दिया गया है। वाइपर के ठीक नीचे बड़ा एमजी का लोगो और क्रोम की स्ट्रिप दी गई है। एलईडी टेल लैंप्स मिल जाते हैं। लेफ्ट में फोर व्हील ड्राइव और एड्स का बेज दिया गया है, इसका मतलब है कि एडवांस ड्राइवर असिस्टेंट सिस्टम। और राइट में एक्टर की तरह इंटरनेट इनसाइट का बेज दिया गया है। बूट पर बड़े क्रोम के लेटर्स में GLOSTER का बेज मिल जाता है। नीचे दोनों ही तरफ ड्यूल एग्जॉस्ट मिल जाते हैं। ओवरऑल GLOSTER की डिजाइन काफी एग्रेसिव लगती है और GLOSTER अपने सेगमेंट की सबसे बड़ी गाड़ी भी है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और इंटीरियर के बारे में बात करते हैं। तो डैशबोर्ड के मिडल में आपको बारह पॉइंट तीन इंच की टच स्क्रीन मिल जाती है। नीचे एसी वेंट्स और उसके कंट्रोल्स दिए गए हैं जो कि एकदम बी एम डब्ल्यू की गाड़ी जैसा दिखता है। गाड़ी के डैशबोर्ड में नापा लेदर का इस्तेमाल किया गया है। आठ इंच का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर दिया गया है। गाड़ी में लेदर रैप्ड स्टीयरिंग व्हील मिल जाता है स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स के साथ और स्टीयरिंग व्हील के पीछे पेडल शिफ्टर्स भी दिए गए हैं। चलिए अब GLOSTER के डायमेंशंस के बारे में बात करते हैं तो लेंथ है four nine eight five mm, width है one nine two six mm, height one eight six seven mm और व्हील बेस है two nine five zero mm. चलिए और आगे बढ़ते हैं और सेफ्टी फीचर्स के बारे में बात करते हैं तो गाड़ी में आपको six airbags, A B S with E B D and brake assist, automatic vehicle hold, electromechanical differential lock, three sixty degree camera, hill hold control, electronic stability program, hill descent control, traction control system, roll over system, electric parking brake with auto hold, heated O R V Ms. और चलिए अब पीछे एडास का लोगो दिया गया था वो क्या है यो जानते हैं। तो इसका फुल फॉर्म है एडवांस ड्राइवर असिस्टेंट सिस्टम। जो first in segment safety features है वो सिर्फ GLOSTER में ही मिलते हैं, इस सेगमेंट की बाकी कोई भी गाड़ी में नहीं मिलते, जिसमें driver fatigue reminder system, adaptive cruise control, automatic parking assist, forward collision warning, automatic emergency braking, blind spot detection और लेन डिपार्चर वार्निंग जैसे सेफ्टी फीचर्स शामिल है। चलिए अब और आगे बढ़ते हैं और कंफर्ट एंड कन्वीनियंट के फीचर्स के बारे में बात करते हैं। तो गाड़ी में आपको L E D headlamps with auto levelling, L E D tail lights, outside mirror with logo projection, steering assist cornering lamps, nineteen inch diamond cut alloy wheels, twelve point three inch touch screen with Android Auto and Apple CarPlay, twelve speaker audio system, iSmart two point zero app जिसकी मदद से आप अपने फोन में से सत्तर से भी ज़्यादा फीचर्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। आठ inch multi information display, sixty four colours ambient lighting, leather dashboard, premium leather upholstery and soft touch material, L E D interior reading lights, panoramic sunroof, twelve way power adjustable driver seat with memory, ventilation and massage function, eight way power co driver seat, driver and co driver seat heating, P M two point zero filter, outside mirror auto tilt in reverse, O R V M memory, rain sensing wipers, electronic gear shift with auto park, wireless smartphone charger, intelligent start stop, hands free tailgate with kick gesture, tyre pressure monitoring system और power adjustable and foldable O R V Ms जैसे कंफर्ट एंड कन्वीनियंट के फीचर्स GLOSTER में आपको मिल जाते हैं। इंजन ऑप्शंस की बात करते हैं तो गाड़ी में टू लीटर डीजल इंजन मिलता है जिसमें दो टाइप के इंजन दिए गए हैं, एक है टू लीटर टर्बोचार्ज इंजन और दूसरा है two litre twin turbo engine. चलिए पहले टू लीटर टर्बो इंजन के बारे में बात करते हैं। तो इसमें आपको एक सौ तिरसठ बी एच पी की पावर मिलती है और तीन सौ पचहत्तर एन एम का टॉर्क। इस इंजन में एट स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन मिलता है। इनके अलावा इस इंजन में आपको टू व्हील ड्राइव सिस्टम मिलता है। चलिए अब दूसरे engine two litre twin turbo के बारे में बात करते हैं। तो इस इंजन में आपको दो सौ अठारह बी एच पी का पावर और चार सौ अस्सी एन एम का टॉर्क मिलता है, जो कि सेगमेंट में सबसे पावरफुल है। इस इंजन में भी एट स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन मिलता है और उनके साथ साथ फोर व्हील ड्राइव और snow, sand, mud, rock, eco, auto और स्पोर्ट जैसे सात टेरेन सिलेक्शन मोड्स भी मिल जाते हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और कलर ऑप्शंस के बारे में बात करते हैं। तो गाड़ी में आपको agate red, metallic black, metal ash और वोम व्हाइट जैसे चार कलर्स का ऑप्शन मिलता है। चलिए अब आखिर में GLOSTER के प्राइसेस के बारे में बात करते हैं। तो गाड़ी की starting ex showroom price rupees forty lakh हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में तो बस इतना ही। मुझे कमेंट करके जरूर बताना कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ।